Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की सीरीज चला रही हूँ। जितने भी टॉपिक से प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, चाहे KVS, NVS, TGT, PGT, LT, UP TGT, PGT, Jharkhand TGT, Rajasthan TGT से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रत्येक टॉपिक से, तो टॉपिक वाइज मैं यहाँ आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। तो दोस्तों, ये सीरीज वाइज चल रहा है, पांच सीरीज मैंने बना दिया है, ये छठा सीरीज है। तो आज का टॉपिक श्वसन तंत्र है। श्वसन तंत्र से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं पिछले सालों में, उसका विवरण यहाँ पे है। और प्रत्येक क्वेश्चन के साथ दोस्तों मैं उसका एक्सप्लेन भी करती हूँ, जिससे आपको वह अच्छी तरह से याद हो जाए। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, प्रत्येक क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा। देखते हैं आपका कितना स्कोर होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग प्लूरा द्वारा ढका रहता है? चार ऑप्शन है दोस्तों, सही आंसर दीजिए। ये एलटी ग्रेड 2018 का क्वेश्चन है। प्लूरा द्वारा कौन सा अंग ढका रहता है? तो हमारा फेफड़ा जो है प्लूरा द्वारा ढका रहता है। प्लूरा नामक झिल्ली होता है, उस झिल्ली से ढका रहता है। दी दो स्तरों का झिल्ली होता है जिसके अंदर प्लूरल द्रव भरा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक वयस्क व्यक्ति में ट्रैकिया की लंबाई लगभग होती है, कितनी होती है? ट्रैकिया यानी श्वास नली को हम ट्रैकिया कहते हैं। तो ट्रैकिया की लंबाई, श्वास नली की लंबाई 10 सेंटीमीटर होती है। अगर इसको इंच में बोले तो 4 इंच होती है। दोस्तों, जैसा कि जो हमारा ट्रैकिया होता है, सबसे पहले हम श्वास लेते हैं नासिका से, तो वो फेरिंग्स यानी ग्रसनी में जाता है, वहां से वो लैरिंग्स यानी कंठ में पहुंचता है, लैरिंग्स से फिर श्वास नली यानी ट्रैकिया में जाता है, और यही ट्रैकिया आगे चल कर के दो भागों में डिवाइड हो जाती है हमारे फेफड़े में जाकर के, और फेफड़े में जाकर के दो भागों में डिवाइड हो जाती है। दाएं फेफड़ा में 3 और बाएं फेफड़ा में 2 भागों में बढ़ जाती है, वहां इसको ब्रांची बोला जाता है। एंड यही ब्रांची फिर आगे चलकर फेफड़ों में अति सूक्ष्म वाहिकाओं में बढ़ जाती है, जिसे श्वसनिकाएं यानी ब्रांचियोलिस कहा जाता है।
फिर यही ब्रांचियोली श्वसनिकाएं अंत में जाकर गुच्छे नुमा आकृति बना लेती हैं, वो एल्वियोलाई कहलाते हैं, जिनमें गैसों का आदान प्रदान होता है। और क्या होता है दोस्तों कि शुद्ध वायु O2 pulmonary शिराओं में और अशुद्ध वायु CO2 pulmonary धमनी से फेफड़ों में आकर के श्वसन द्वारा बाहर आ जाती हैं। कहने का तात्पर्य है कि यहाँ एल्वियोलाई में गैसों का आदान प्रदान होता है, जिसे डिफ्यूजन प्रोसेस भी कहते हैं। गैसों का आदान प्रदान कैसे होता है दोस्तों, जैसे कि फेफड़ों की जो कुपिकाएं एल्वियोलाई होती हैं उसमें हम अपने बाहर से वायु ग्रहण कर रहे हैं बाह्य श्वसन में। बाह्य श्वसन में हमेशा बाह्य श्वसन फेफड़ों में होता है, आंतरिक श्वसन कोशिकाओं में होता है, ये ध्यान में रखिएगा, अभी आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि जो फेफड़े की जब हम बाहर से वायु ग्रहण किए उसमें तो आपका बाहर की वायु में जो हम सांस ग्रहण कर रहे हैं उसमें आपका नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, बहुत सारी चीजें होती हैं, जिसमें से एल्वियोलाई में O2 और CO2 का विनिमय होता है। कैसे होता है? विसरण प्रक्रिया द्वारा, डिफ्यूजन प्रोसेस द्वारा। इसमें क्या होता है कि शुद्ध वायु पल्मोनरी शिराओं में और अशुद्ध वायु पुनः इसी रास्ते बाह्य श्वसन द्वारा बाहर आ जाती है। कैसे होता है कि प्रत्येक जैसे कुपिकाओं में पतली पतली यानी एल्वियोलाई में पतली पतली रुधिर वाहिकाओं वाहिनियों का जाल होता है, जो इसकी बाहरी झिल्ली बहुत ही पतली होती है, जो गैसों के विनिमय के लिए अनुकूल होती है। क्या होता है कि O2 का दाब ये 100 एम एम एच जी व रुधिर वाहिनियों में सैंतीस एम एम एच जी होता है, जिससे जो O2 होता है, ऑक्सीजन होता है, वो कुपिकाओं से यानी एल्वियोलाई से रक्त वाहिनियों में जाने लगता है। दोस्तों जैसा कि गैसें हो चाहे हवा हो, वो हमेशा उच्च दाब से निम्न दाब की ओर जाती है, तो एल्वियोलाई में ऑक्सीजन की दाब ज़्यादा होता है और रक्तवाहिनियों में कम होता है, जिससे ऑक्सीजन जो है वह एल्वियोलाई से रक्तवाहिनियों में आ जाता है। और जो CO2 का दाब होता है एल्वियोलाई में कम होता है और रक्तवाहिनियों में कम हो, रक्तवाहिनी एल्वियोलाई में कम होता है, रक्तवाहिनियों में ज़्यादा होता है। तो CO2 का होता है कार्बन डाइऑक्साइड रक्तवाहिनियों से हमारे फेफड़े में आ जाती है, जिससे वो हमारे फेफड़े द्वारा फिर बाहर निकल जाती है। तो इस प्रकार जो ऑक्सीजन को रक्तवाहिनियां ग्रहण कर लेती हैं वो क्या होती है, उसमें रक्तवाहिनियों में आरबीसी में जो होता है विशेषकर वो ग्रहण करती है, उसमें हीमोग्लोबिन होता है। हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन को ग्रहण कर लेती है और हमारे समस्त शरीर में वो ऑक्सीजन को पहुंचाती है। आप ये भी ध्यान में रखिएगा कि हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है, ऑक्सीजन के परिवहन का कार्य करता है हीमोग्लोबिन, ऑक्सीजन के परिवहन का। ये हीमोग्लोबिन O2 के ले जाकर के हमारे कोशिकाओं में पहुंचा देता है। कोशिकाओं में पहुंचाने के बाद वह कोशिका के कोशिका द्रव्य में सबसे पहले पहुंचता है। वहां पे ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया द्वारा ऊर्जा बनता है, टू एटीपी का निर्माण होता है। फिर वहां से पायरुविक अम्ल एक ग्लूकोज के जारण से दो पायरुविक अम्ल बनता है। वो पायरुविक अम्ल फिर ऑक्सीजन जाता है आपकी माइटोकॉन्ड्रिया में। माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर के जो भी हमारा ग्लूकोज या ऊर्जा ग्लूकोज होता है उसको ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। तो इस प्रकार से वो कोशिकीय श्वसन संपन्न होता है। दोस्तों जो बाह्य श्वसन होता है वो फेफड़ों में संपन्न होता है और जो आंतरिक श्वसन होता है, जो ऑक्सीजन जो है कोशिकाओं तक माइटोकॉन्ड्रिया तक पहुंच जाती है, वो कोशिकीय श्वसन होता है या वायवीय श्वसन उसको बोलते हैं। तो दोस्तों ये सब प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। मैं जब श्वसन तंत्र का पार्ट है पे वीडियो बनाऊंगी तो पूरे डिटेल में समझाऊंगी, आपको कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब श्वास लिया जाता है तो वायु में ऑक्सीजन की मात्रा 20% होती है, यानी जब हम श्वास लेते हैं तो बाहर से जो वायु हम ग्रहण कर रहे हैं उसमें ऑक्सीजन की मात्रा 20% है। तो श्वास छोड़ने पर, अब हम श्वास छोड़ रहे हैं तो छोड़ने पर निकले हुए वायु में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होगी? तो इसका सही आंसर है 16%। दोस्तों जैसा कि हम अंदर लेते हैं, जब श्वास ग्रहण करते हैं तो उसमें नाइट्रोजन 78% होता है, ऑक्सीजन 21% होता है और कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% होता है एंड जलवाष्प 0.5% होता है। जब अंदर ग्रहण करते हैं तो नाइट्रोजन 78% जाता है और बाहर निकालते समय 78% पूरा का पूरा वापस आ जाता है। और जो ऑक्सीजन होता है तो हमको ऑक्सीजन जब हम श्वास लेते हैं तो 21% अंदर ग्रहण करते हैं और उसमें से बस 4% ही, 4 से 5% ही यूज होता है, उसके बाद वो 16% वापस आ जाता है, बाहर निकल जाता है। और CO2 जो है श्वास लेते समय 0.03% जाता है कार्बन डाइऑक्साइड, बट निकालते समय वो फोर पॉइंट फोर, चार चार दशमलव चार परसेंट बाहर निकलता है। यानी कि जो हमारे अशुद्ध रक्त से वो हमारे शरीर में जो कार्बन डाइऑक्साइड रहता है उस सबको लेकर भी वापस आता है, इसलिए बढ़ के वापस आता है। और जलवाष्प जो है 0.5% हम श्वास लेते समय लेते हैं, बट बाहर निकालते समय 6.5% वापस आता है। नेक्स्ट है दोस्तों कि नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी हवा में सबसे अधिक प्रतिशत में उपलब्ध होता है? हमारे वायुमंडल में सबसे ज्यादा कौन सा गैस उपस्थित होता है दोस्तों? जैसा कि आप सबको पता होगा नाइट्रोजन 78% उपस्थित होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य हवा में ऑक्सीजन कितने परसेंट होता है? जैसा कि मैंने बताया, जितना वायुमंडल में ऑक्सीजन होता है उतना ही हम जब सांस लेते हैं तो ग्रहण करते हैं। तो वायुमंडल में ऑक्सीजन कितना परसेंट उपस्थित होता है? 21 परसेंट। और नाइट्रोजन कितना होता है? अठहत्तर परसेंट। कार्बन डाइऑक्साइड कितना होता है? जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर द्वारा ली गई सांस में ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना होता है? इसका भी आंसर आप फट से दे दिए होंगे। तो इसका आंसर है 21 परसेंट। जितना वायुमंडल में होता है उतना ही हम ग्रहण करते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साधारण वायु में ऑक्सीजन की प्रतिशत होती है, ये तो वही क्वेश्चन हुआ, 21 परसेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि आयतन के अनुसार बाह्य वायु की सही सामान्य संरचना क्या नहीं है? जैसा कि दोस्तों बाह्य वायु की सही सामान्य संरचना क्या नहीं है, इसमें से आपको छांटना होगा। जैसा कि मैंने आपको सब सभी की मात्रा बता दिया है, इसमें से कौन संरचना नहीं है उसके हिसाब से। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे दिया है नाइट्रोजन 80 परसेंट, जैसा कि मैंने बताया है कि जब नाइट्रोजन 80 परसेंट नहीं होता है वायुमंडल में अठहत्तर परसेंट होता है, तो ये ऑप्शन सही नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे सही ऑप्शन यही हो जाएगा। ऑक्सीजन बीस दशमलव नौ तीन परसेंट यानी इक्कीस परसेंट होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट होता है, अन्य गैसें जीरो दशमलव नौ चार परसेंट में होता है। यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन गलत ऑप्शन है क्योंकि इसमें अस्सी परसेंट नहीं होता है, अठहत्तर परसेंट होता है, तो सही आंसर होगा option number one A. Next question है दोस्तों कि समुद्र तल पर वायुमंडलीय दाब पारे का लगभग 760 mm है, मिलीमीटर है, तो वहां विभिन्न गैसों का अनुपात है। जैसा कि दोस्तों जो वायुमंडल में अनुपात होता है उसी की ये बात कर रहा है। थोड़ा पहला है कौन विभिन्न गैसों का अनुपात है, तो दोस्तों पहला है नाइट्रोजन उन्यासी दशमलव जीरो चार परसेंट, ऑक्सीजन बीस दशमलव नौ तीन परसेंट और कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट। यही ऑप्शन आपका सही ऑप्शन है, यही आपके वायुमंडल में पाया जाता है। नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट पाया जाता है दोस्तों, कभी कभी उन्यासी परसेंट भी बोल देता है, एग्जैक्ट उन्यासी दशमलव जीरो चार परसेंट है, तो अठहत्तर उन्यासी दोनों सही होता है। और ऑक्सीजन बीस दशमलव तिरानवे यानी कि नौ तीन परसेंट यानी इक्कीस परसेंट होता है और कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुख्य श्वसन अंग कौन सा है? तो जैसा कि आप सबको पता है मुख्य श्वसन अंग फेफड़ा होता है।
दोस्तों फेफड़ा कहाँ पे होता है? फेफड़ा जो होता है इसके आसपास कॉन्वेक्स मांसपेशियां होती है, इलास्टिक सीट होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं। फेफड़ा उसी डायफ्राम पर रहता है। और फेफड़े द्वारा श्वसन प्रक्रिया को पल्मोनरी श्वसन भी कहते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फेफड़ों में एल्वोलाई की अनुमानित संख्या कितनी होती है? जैसा कि दोस्तों यहाँ ऑप्शन में सही ऑप्शन नहीं दिया है, जबकि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सात सौ मिलियन, आठ सौ मिलियन, नौ सौ मिलियन, दस, एक हजार मिलियन दिया हुआ है, लेकिन एग्जैक्ट आंसर होता है कि मनुष्यों में दोनों फेफड़ों में मिला करके एल्वोलाई की अनुमानित संख्या जो होता है कि तीन सौ से चार सौ अस्सी मिलियन होती है, यानी प्रत्येक फेफड़े में बोले तो डेढ़ सौ मिलियन, यानी कि पंद्रह लाख के लगभग प्रत्येक फेफड़े में, पंद्रह करोड़ के लगभग प्रत्येक फेफड़े में एल्वोलाई होती है। दोनों फेफड़े को मिलाकर के तीन सौ से चार सौ अस्सी मिलियन एल्वोलाई की संख्या होती है। जो हमारे एल्वोलाई जो होता है फेफड़ों की संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई होते हैं। यहीं पे गैसों का आदान प्रदान होता है, डिफ्यूजन प्रोसेस होता है, जैसा कि मैंने बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके लिए बहुत ही सरल क्वेश्चन, जैसा कि इसके बारे में मैं डिटेल में बता चुकी हूँ कि श्वसन तंत्र में गैसों का आदान प्रदान कहाँ होता है? किसमें होता है? कैपिलरी में होता है कि पल्मोनरी में होता है कि एल्वोलाई में होता है कि किसी में नहीं होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एल्वोलाई। एल्वोली में होता है आपका गैसों का आदान प्रदान। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि प्रति मिनट में ली गई हवा की मात्रा को हम क्या कहते हैं? इसका सही आंसर है श्वास मिनट आयतन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वायु की वह मात्रा जो प्रत्येक श्वसन क्रिया में अंदर व बाहर ले जाई जाती है, इसको क्या कहेंगे हम दोस्तों? फेफड़ों की कुल क्षमता की श्वसन क्रिया की दर की टाइडल वायु की क्षमता। इसका सही आंसर है टाइडल वायु की क्षमता। टाइडल वायु किसे कहते हैं दोस्तों? जैसा कि हम जो भी जो भी वायु की मात्रा प्रत्येक श्वसन में अंदर और बाहर लेते हैं साधारण प्रतिक्रिया में, वही हमारा टाइडल वायु होता है। और यहीं पे इस तरह से कहता कि बहुत ही जोर से अधिकतम श्वसन अंदर लेते हैं, अधिकतम श्वसन, अधिकतम वायु बाहर निकालते हैं, ये तो यहाँ पे वो हो जाता आपका वाइटल कैपेसिटी, जो कि प्राणवायु टाइडल वॉल्यूम में क्या होता है कि जो श्वास, प्रत्येक श्वास में हम वायु को अंदर ले लेते हैं और बाहर निकालते हैं, वही हमारा टाइडल वायु होता है। टाइडल वायु को दोस्तों जो इसको प्रवाही वायु भी कहते हैं, टाइडल वायु जो होता है वो एक साधारण व्यक्ति में 500 एम एल प्रति मिनट होता है, जबकि जो एक्सरसाइज करता है उसका 3000 एम एल प्रति मिनट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अधिक से अधिक श्वास बाहर निकालने के उपरांत फेफड़ों से बची हुई वायु की मात्रा को क्या कहते हैं? जब हम अधिक से अधिक श्वास निकाल लिए, यानी कि एक श्वसन पूरा होने को हम कहते हैं वाइटल कैपेसिटी, तो अधिक से अधिक श्वास बाहर निकालने के उपरांत फेफड़ों में जो बची हुई वायु होती है उसकी मात्रा को हम क्या कहते हैं? रिसिड्यूअल वॉल्यूम कहते हैं। क्या कहते हैं? रिसिड्यूअल वॉल्यूम कहते हैं। ये एलटी ग्रेड 2018 का एक क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वासन प्रणाली का कौन सा भाग बॉडी के लिए उत्तरदायी है? जैसा कि आप सबको मालूम होगा, जो हमारा कंठ होता है, लैरिंग्स होता है, वो हमारे स्वर यंत्र साउंड बॉक्स की तरह काम करता है, हमारे बोलने में सहायक होता है। यह, ये कंठ भाग में स्थित होता है। यह स्वर रज्जु वोकल कॉर्ड्स होते हैं इस जिनसे ध्वनि उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त कहाँ ऑक्सीकृत होते हैं? जैसा कि दोस्तों आप हृदय वाले पार्ट को रक्त परिसंचरण ब्लड सर्कुलेशन वाला पार्ट पढ़े होंगे, तो जो हमारे हृदय में अशुद्ध रक्त होता है वो पल्मोनरी धमनी के रास्ते फेफड़ों में जाता है। कहाँ ऑक्सीकृत होने के लिए? फेफड़ों में ऑक्सीकृत होने के लिए जाता है। वहाँ वह अपने कार्बन डाइऑक्साइड को एल्वियोलाई में छोड़ देता है और एल्वियोलाई में जो फेफड़े के एल्वियोलाई में जो ऑक्सीजन होता है वो रक्त का जो हीमोग्लोबिन होता है आरबीसी में उपस्थित, वो उसको ऑक्सीजन को ग्रहण कर लेता है, जिससे रक्त शुद्ध होकर के पल्मोनरी शिराओं के रास्ते पुनः हृदय में आता है और हृदय से एरोटा के मुख्य धमनी के रास्ते समस्त शरीर में भेज दिया जाता है। तो यहाँ सही आंसर क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त कहाँ ऑक्सीकृत होते हैं? तो फेफड़ों में ऑक्सीकृत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन सीपीआर कौन से रोगी के लिए कृत्रिम वायु संचालन और रक्त संचार स्थापित करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो इसमें सीपीआर में दोस्तों कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन में उसके रक्त संचार वायु संचार के लिए स्थापित किया जाता है जो श्वसन नहीं ले पाते हैं, जो श्वसन नहीं ले पा रहे हैं उनके लिए एक किया जाता है। तो option number one is correct answer.
नेक्स्ट है, ऑक्सीजन के बिना सेलुलर ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया को किसके रूप में जाना जाता है? ऑक्सीजन के बिना सेलुलर उत्पादन के उत-, सेलुलर ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया को किस रूप में जाना जाता है दोस्तों? तो इसको अवायवीय श्वसन के रूप में जाना जाता है। जहां ऑक्सीजन के बिना ऊर्जा उत्पादन की बात होती है उसे अवायवीय श्वसन या ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया कहते हैं। इसको ध्यान में रखिएगा। और जब पूछेगा कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया, तो उसे वायवीय श्वसन कहते हैं, जो माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। दोस्तों अवायवीय श्वसन में क्या होता है कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है, जिसे ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया कहते हैं, और इसमें ग्लूकोज का आंशिक ऑक्सीकरण होता है एवं पायरुविक अम्ल का निर्माण होता है, जो इथेनॉल या लैक्टिक अम्ल का निर्माण करता है। जिस नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अन्य रासायनिक स्रोतों से एटीपी का निर्माण करके ऊर्जा भंडारण प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसका एग्जैक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, फास्फोरिलीकरण। यह क्या होता है दोस्तों कि विभिन्न रसायनों रासायनिक स्रोतों से एटीपी का निर्माण करके ऊर्जा का भंडारण प्रक्रिया को फास्फोरिलीकरण कहा जाता है। फास्फोरस जो अस्थियों के निर्माण में सहायता करता है। यह अंडों, मछली, मांस, दूध, बिना पॉलिश वाले चावलों में फास्फोरस जो है प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि फेफड़ों की कुल वायु क्षमता होती है। फेफड़ों की कुल वायु क्षमता क्या होती है दोस्तों? जैसा कि कुल वायु क्षमता यानी total lungs capacity, total lungs capacity का सूत्र क्या होता है दोस्तों? टोटल लंग कैपेसिटी का सूत्र होता है vital capacity plus residual volume. तो टोटल लंग कैपेसिटी निकालने का सूत्र होता है vital capacity plus residual volume. तो वाइटल कैपेसिटी हमारा कितना होता है? 4.6 लीटर एंड रेसिड्यूअल एयर कितना होता है? 1.2 लीटर। ठीक, वाइटल कैपेसिटी कितना होता है? 4.6 लीटर एंड रेसिड्यूअल वॉल्यूम होता है 1.2 लीटर। दोनों को हम जोड़ देंगे हो जाएगा 5.8 लीटर। यानी फेफड़ों की कुल वायु क्षमता कितनी होती है? 5.8 लीटर होता है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन गलत दिया हुआ है, इसका एग्जैक्ट आंसर होगा 5.8 लीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राणाधार क्षमता क्या है? दोस्तों जैसा कि वाइटल कैपेसिटी यदि पूछेगा तो 4.6 लीटर होगा और कुल फेफड़ों की क्षमता टोटल लंग कैपेसिटी पूछेगा तो 5.8 लीटर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राणधार क्षमता क्या है? प्राणधार क्षमता यानी वाइटल कैपेसिटी, ये क्या होता है दोस्तों कि अधिकतम अंतः श्वसन के बाद हवा की सबसे बड़ी मात्रा जो श्वास द्वारा छोड़ी जा सकती है, इसको वाइटल कैपेसिटी कहते हैं। यानी कि अधिकतम पूरी जोर से हम अंतः श्वसन लेते हैं, उसके बाद हवा की जो सबसे बड़ी मात्रा जो श्वास द्वारा छोड़ी जाती है, छोड़ी जा सकती है, उसको प्राणधार क्षमता यानी वाइटल कैपेसिटी कहते हैं। यहीं पे दोस्तों यह कहेगा कि प्रत्येक श्वसन में वायु को ग्रहण करना और बाहर निकलना क्या होता है, तो वो टाइडल वॉल्यूम होता है। वहीं पे जोर देके कहेगा कि अधिकतम अंतः श्वसन के बाद हवा की सबसे बड़ी मात्रा जो श्वास द्वारा छोड़ी जा सकती है उसको प्राणधार क्षमता या वाइटल कैपेसिटी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसके मापन के लिए वेट स्पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है? रक्तदाब की नाड़ी दाब की जैविक क्षमता की ऑक्सीजन अंतर्ग्रहण। जैसा कि दोस्तों आप सब सभी जानते हैं कि स्पायरोमीटर का प्रयोग फेफड़ों की वायु क्षमता मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, श्वसन क्षमता मापने के लिए। तो वेट स्पायरोमीटर किसके लिए प्रयोग किया जाता है? जैविक क्षमता यानी कि वाइटल कैपेसिटी मापने के लिए, वाइटल कैपेसिटी मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्राणवायु कौन है? तो प्राणवायु किसे कहते हैं? जैसा आप सबको पता है ऑक्सीजन को प्राणवायु बोला जाता है, जो हमारे वायुमंडल में 21% होता है। दोस्तों जो हमारे शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है वह तत्व ऑक्सीजन ही होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेफड़े इस हिस्सा होते हैं, किस तंत्र के हिस्सा होते हैं? तंत्रिका तंत्र के, कि पाचन तंत्र के, कि श्वसन तंत्र के, कि इसमें से कोई नहीं। तो हमारे फेफड़े श्वसन तंत्र में मुख्य भूमिका अदा करते हैं। ये option number C is the correct answer. दोस्तों फेफड़े जो है स्वतंत्र श्वसन तंत्र के मुख्य तत्व अंग है। अन्य स्थल पर रहने वाले जानवरों की भांति मनुष्य भी नथुनों या फेफड़ों से सांस लेता है। यह इसके आसपास कॉन्वेक्स मांसपेशी इलास्टिक सीट होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं, और फेफड़ों द्वारा श्वसन प्रक्रिया को पल्मोनरी श्वसन बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक ग्राम प्रोटीन किसके बराबर होता है, कितने के बराबर होता है? तो एक ग्राम प्रोटीन से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है दोस्तों? 4.1 कैलोरी दिया ऊर्जा प्राप्त होती है। यहाँ पे चार कैलोरी ही दिया है तो चार calorie option is the correct answer होगा।
दोस्तों क्या होता है कि प्रोटीन जो है मुख्यतः पॉलीपेप्टाइड्स होता है। अब प्रोटीन का निर्माण अमीनो अम्लों से मिलकर बना होता है। अमीनो अम्ल जो है एक दूसरे से पेप्टाइड बंध द्वारा जुड़े रहते हैं। किससे जुड़े होते हैं? क्वेश्चन पूछ सकता है कि अमीनो अम्ल एक दूसरे से किसके द्वारा जुड़े रहते हैं, तो पेप्टाइड बंध द्वारा जुड़े रहते हैं। प्रोटीन जो है दोस्तों त्वचा, रक्त, मांसपेशियों, हड्डियों, कोशिकाओं के विकास के लिए आवश्यक होता है। जब हमारे मतलब प्रोटीन जो है हमारे निर्माण कार्य में, हमारे कोशिकाओं, हमारे अंगों के निर्माण कार्य में सहायक होती है, टूट फूट को मरम्मत करती है। जैसा कि दोस्तों एक ग्राम प्रोटीन के क्षारण, जारण से 4.1 कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है। उसी प्रकार एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से भी 4.1 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है एंड एक ग्राम वसा से 9.1 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। इसको आप विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों आज बस इतना ही। आई होप कि प्रत्येक क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मैंने सभी क्वेश्चन का एक्सप्लेन किया है दोस्तों, और ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। एंड दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं डेली बेसिस पे आपके लिए बेहतर से बेहतर वीडियो प्रोवाइड कर सकूं। एंड दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।